हेलो जी, कैसे हो आप सब? तो सबसे पहले तो आपको ये गुड न्यूज दूं कि सुपर चार्ज हो जाओ। अगर माइंड पे ये थोड़ा थोड़ा क्वेश्चन घूम रहा है कि यार जितना ज्यादा सिलेबस पड़ा है ना उतना अब टाइम नहीं पड़ा, क्या करूं, तो मैं आपको आज टाइम निकाल कर दूंगा। मेरे ख्याल से आपका सिलेबस कम होगा, टाइम ज्यादा निकल आएगा और आपकी रिवीजन भी बार बार हो जाएगी और अच्छे तरीके से हो जाएगी, चाहे आपके चार पेपर हैं चाहे आठ पेपर हैं। तो मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनना, प्लान को ध्यान से समझ लेना। और हाँ, सबसे पहले एक मैसेज आपको दूं और देखिए, जीत आपकी ये नहीं है कि इस बार आपके पेपर अच्छे जाएं वो जीत है। आज से ही जीत स्टार्ट हो जाएगी अगर आपने अपने मन के ऊपर काबू पा लिया। मेरी बात को ध्यान से अपने माइंड में फिक्स रखो। शेड्यूल तो बहुत बार मैं भी लेकर आता हूं, आप भी अपने बनाते होगे। कुछ बच्चे जैसे RIPE LIFELINE SERIES में शेड्यूल्स को कह लो के बनवाते भी हैं पर्सनल लेवल पर जाकर, लेकिन बात क्या होती है, क्या आपने उसको सही वे से फॉलो किया? अब फॉलो ना होने के पीछे का वजह क्योंकि मन नहीं टिकता। कभी तो मन हमारा फोन उठाया तो वो फोन में ही उलझा हुआ है, कभी हमारा मन किसी और चीज में चला गया, तो जब बीच में डेज वेस्ट होते हैं तब हमें लगता है कि माइंड उसी को सोचने लग जाता है कि यार अब इतने दिन वेस्ट हो गए, इसमें मैं ये कुछ कर सकता था, तो आज मैं फिर से वहीं पे वहीं पर बैठा हूं। ये सारी चीजों को आज रिक्वेस्ट करता हूं काट दो। जितनी माइंड में डिस्टर्बेंसेस चल रही हैं उसको जरा बाहर रख दो। और मैं आपको अभी सुपर चार्ज कर देता हूं समझाकर कि कितना टाइम हमारे पास अभी भी है। अगर आप इसको सही वे से यूटिलाइज करोगे ना प्लान को, तो आपका, मैं सही बोल रहा हूं, आराम से सिलेबस अच्छे से रिवाइज हो जाएगा। तो चलिए फटाफट मैं आपको फुल स्क्रीन पर ही ले जाता हूं, सारी कैलकुलेशन मैं आपको समझा देता हूं। उसके बाद वीडियो को लाइक करना आपकी ड्यूटी है। और मैं ये बोलूंगा जो बच्चा इस प्लान को मेंटली रेडी हो जाएगा कि हाँ मैं इसको फॉलो करने लगा हूं, तो प्लीज नीचे कमेंट बॉक्स में एक बार ये जरूर लाइक करने के बाद कमेंट कर देना कि yes I am going to follow this plan. देखो इसके साथ होता क्या है, जब एक बच्चा लिखेगा दूसरे बच्चे को लगेगा कि हाँ कुछ तो चीज है जो ये फॉलो करने लगा है, तो वो भी लिखेगा कि यस मैं भी फॉलो करता हूं। तो इसके साथ देखो एक दूसरे को मोटिवेट करने के लिए ना ये मेजोरिटी का होना बहुत जरूरी है। तो जितना ज्यादा आप एक दूसरे को मोटिवेट करोगे ना तो उतनी ही आपकी अपने आप हेल्प होती जाएगी और आप भी चार्ज होते जाओगे। तो फटाफट चलिए लेकर चलता हूं प्लान की तरफ। देखिए हमारे पास, मैं काउंट कर रहा हूं टाइम फर्स्ट मार्च से। अगर आप बाई चांस इस प्लान को देखने में लेट हो जाते हो, वैसे तो शेयर कर दो ज्यादा से ज्यादा बच्चों में, मान लो अगर आप दो तीन दिन लेट देख रहे हो, आप सेकंड मार्च को थर्ड मार्च को देख रहे हो, तो अपना आप जो टाइम है वो उस हिसाब से काउंट कर लेना। मैंने ब्लॉक्स बनाए हैं। फॉर एग्जांपल हमारे पास मार्च मंथ है, मार्च मंथ में मैंने टाइम देखो कैसे काउंट किया है।
फर्स्ट मार्च से लेकर थर्ड मार्च, ये तीन दिन का ब्लॉक है जिसको मैंने ब्लॉक नंबर वन दिया हुआ है। फिर से फोर फाइव सिक्स तीन दिन का ब्लॉक है, मैंने ब्लॉक नंबर टू दे दिया है। शॉर्ट में बात करता हूं, ये देखते जाओ सात आठ नौ मार्च, टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ मार्च, तो ऐसे ही अप टू थर्टीएथ मार्च हमारे पास तीन तीन दिन के टेन ब्लॉक्स बन गए। थर्टी फर्स्ट मार्च को मैंने एक बीच में छोड़ दिया आपको फ्री दिन, ठीक है, एंजॉय कर लेना उस दिन मेरी तरफ से, आपको फ्री है ये दिन। तो हमारे पास मार्च मंथ में टेन ब्लॉक्स बने जिसमें मैंने तीन तीन दिन काउंट किए। अप्रैल का मंथ आ जाएगा, फिर से हमारे पास फर्स्ट अप्रैल से लेकर मैंने पहले तीन अप्रैल तक, फिर फोर्थ से लेकर सिक्स तक, अप टू थर्टीथ अप्रैल मैंने दोबारा फिर से टेन ब्लॉक्स, मींस टोटल हमारे पास मार्च के ten blocks three three days के, अप्रैल के टेन ब्लॉक्स थ्री थ्री डेज के, तो मैंने आपको ये ट्वेंटी ब्लॉक्स बना के दिए, ठीक है, तीन तीन दिन के। हमारे पेपर इस बार थोड़े से लेट हैं, तो मैंने up to fifteenth May time use किया है आपका इस प्लान के अकॉर्डिंगली। तो फिफ्टींथ मई तक देखो हमारे पास मैंने फिर से दोबारा आपके पांच ब्लॉक बनाए हैं तीन तीन दिन के। तो ऐसे मैंने टोटल आपके दस ब्लॉक मार्च के, दस ब्लॉक अप्रैल के और पांच ब्लॉक मई के मैंने आपके ट्वेंटी फाइव ब्लॉक्स बनाए हैं। अभी ये ट्वेंटी फाइव ब्लॉक्स में आपके पास एक हजार घंटे हैं पढ़ने के लिए। अब वो चीज छोड़ दो कितने दिन रह गए पेपर को, फिफ्टींथ मई तक आपके पास एक हजार घंटे हैं पढ़ने के लिए। वो कैसे, चलो आप, मैं आपको ये दिखाता हूं। देखो अगर हमारे पास एक ब्लॉक तीन दिन का है, एक दिन में कितने घंटे होते हैं, ट्वेंटी फोर आवर्स। तो इसका मतलब हमारे पास ट्वेंटी फोर आवर्स मल्टीप्लाई बाय एक ब्लॉक में हमारे पास तीन दिन है, तो इसका मतलब हमारा जो ब्लॉक है वो कितनी देर का ब्लॉक हुआ हमारा, हमारा ब्लॉक है seventy two days, seventy two hours का ब्लॉक है। आपको बस अपने माइंड में ये फिट कर लो, फर्स्ट मार्च ऑनवर्ड्स या जिस भी ब्लॉक से आप स्टार्ट करने लगे हो, आप फोर्थ डे वाले ब्लॉक से स्टार्ट करने लगे हो, आपको वो पूरे ब्लॉक में फोर्टी आवर्स की स्टडी करनी है। पूरे ब्लॉक में फोर्टी आवर्स की स्टडी करनी है। थर्टी टू आवर्स मैंने आपके छोड़ दिए हैं, क्योंकि डेली डेली बेसिस पर अगर आप देखोगे तो मैं आपको बता दूं थर्टी टू आवर्स मैंने आपके तीन दिन के हिसाब से छोड़े हैं। तो अगर एवरेज निकाली जाए तो रोज टेन पॉइंट सिक्स सिक्स मेरे पास कैलकुलेटर पर आ रहा है। रोज आपके इतने घंटे फ्री हैं आपके, आपके सोने के लिए या आपके माइंड को रिलैक्स करने फ्री जो भी टाइम है आपका टेन आवर्स पॉइंट सिक्स सिक्स आपके जो मिनट्स है वो फ्री है मेरी तरफ से, ठीक है। तो आपको हर ब्लॉक में फोर्टी आवर्स की जो स्टडी है वो करनी है। तो इस हिसाब से अगर हर तीन दिन का ब्लॉक आपका फोर्टी आवर्स का है तो ट्वेंटी फाइव ब्लॉक आपके हो गए पूरे फोर्टी आवर्स के हिसाब से आपके एक हजार घंटे। एक स्टेप समझ लग गया तो यहां तक मेरा स्टेप वन कंप्लीट होता है।
कि आपके पास 1000 घंटे कैसे हैं पढ़ने के लिए। अब मेरी दूसरी बात को सुनो। मैंने बहुत सारे बच्चों से जब मैं ये RIPE LIFELINE SERIES में बात करता हूं, रोज ही कितने बच्चों से बात होती है, तो मैं काफी बच्चों से कई बार एस्टिमेट लगवाता हूं सब्जेक्ट वाइज कि मेरे को चैप्टर वाइज मेरे साथ डिस्कस करके मेरे को वो कैलकुलेशन चाहिए, आप पर चैप्टर कितना टाइम डिवोट करने वाले हो। तो कई बार तो बच्चे सिर्फ ये निकालते हैं कि एक सब्जेक्ट के लिए मुझे 60 घंटे चाहिए, 70 घंटे चाहिए, जबकि मैंने जब उनसे बात करके in depth chapter wise knowledge ली होती है तो मेरे हिसाब से वो ज्यादा लगने चाहिए होते हैं, लेकिन उनको लगता है कि नहीं इतने बहुत हैं। लेकिन चलो मैं अगर मान लूं आप पर सब्जेक्ट, पर सब्जेक्ट अगर आप 120 आवर्स मींस अगर आप पर सब्जेक्ट 120 घंटे भी लेकर चलते हो कि एक सब्जेक्ट को मैं 120 घंटे लगा दूंगा पर सब्जेक्ट। अब यहां पर जरा मेरी बात को सुनना, 120 घंटे का मतलब क्या हो गया, अगर आपके 12 चैप्टर्स हैं तो पर चैप्टर आपके 10 घंटे हो गए, है ना। तो बीच में कुछ चैप्टर छोटे भी होते हैं, कुछ बड़े भी होते हैं, शायद 20 चैप्टर्स हों। अगर 20 चैप्टर्स भी हों तो उस हिसाब से भी देखा जाए कि मैं अगर 120 आवर्स और 20 चैप्टर से डिवाइड करूं तो 6 घंटे पर चैप्टर आ रहे हैं। तो 20 में कुछ चैप्टर्स बड़े होंगे, उसको ज्यादा टाइम लगेगा, कुछ 3 घंटे वाले भी होंगे। तो अगर 120 आवर्स आपके पास एक सब्जेक्ट के लिए आप डिवोट करने वाले हो, तो इसका मतलब क्या होगा, तो हमारे पास 40 आवर्स का एक ब्लॉक है। तो आप ये सोचो अगर आप दो सब्जेक्ट्स करके अपनी रिवीजन को स्टार्ट करते हो, दो दो सब्जेक्ट्स करके, तो आप पहले छह, अगर, अगर कोई बच्चा सिंगल ग्रुप वाला है तो आप पहले 6 ब्लॉक ले लो। तो पहले 6 ब्लॉक में आपके पास देखो 6 ब्लॉक्स इंटू 40 आवर्स, तो आपके पास कितना टाइम है, 240 घंटे। मींस आपने 120 आवर्स अगर पर सब्जेक्ट लगाए तो, तो भी आपके दो सब्जेक्ट आराम से रिवाइज हो गए। अभी मैं Both GROUPS वालों को भी बता दूंगा। उसके बाद दोबारा फिर से आप 6 ब्लॉक ले लो, अपने अगले दो सब्जेक्ट रिवाइज करो। तो इसका मतलब क्या होगा, दोबारा 6 ब्लॉक चाहिए आपको, 240 आवर्स चाहिए, तो आप यहां तक पहुंच गए, मतलब आपने अपने जो 4 सब्जेक्ट हैं वो रिवाइज कर लिए, हो गए रिवाइज। उसके बाद अगर आपको लगता है मुझे दोबारा फिर से उतना उतना टाइम ही चाहिए जितना आपने पहले लगाया, मतलब पर आपके 2 सब्जेक्ट्स आपको 6-6 ब्लॉक चाहिए, तो यहां पर आपको इसका मतलब अल्टीमेटली 1 2 3 4 5 6, यहां तक आपको दोबारा 6 ब्लॉक मिल गए दो सब्जेक्ट्स के लिए। दोबारा फिर से 1 2 3 4 5 6, इसका मतलब आपको दोबारा फिर से 6-6 ब्लॉक मिल गए आपके सब्जेक्ट्स रिवाइज करने के लिए। तो यहां तक आप दो बार पूरा पूरा उतना टाइम देकर, मतलब 120 घंटे पर सब्जेक्ट आप तो दो बार रिवाइज कर चुके हो, अभी भी एग्जाम को टाइम पड़ा हुआ है। लेकिन अगर आप अगर ये सोचते हो कि पहला, पहली बार आपने अगर 6-6 ब्लॉक यूज किए, दो दो सब्जेक्ट आप करके कवर कर रहे हो, तो दूसरी बार मेरे को 6 ब्लॉक नहीं चाहिए, मेरे को 4 चाहिए। तो देखो आपके पास तीसरी रिवीजन का टाइम भी बच जाएगा, फोर्थ रिवीजन का टाइम भी बच जाएगा। अब ये तो कैलकुलेट कर लोगे ना यहां पर। अब यहीं पर अगर मैं Both GROUPS वाले बच्चों की बात करूं अभी वन वाले मेरे साथ बने रहना, मैं और चीजें भी डिस्कस करने वाला हूं। अगर Both Groups वाले बच्चों की बात भी करूं तो अगर मान लो आप अगर छह ब्लॉक्स की बजाय, क्योंकि आपके आठ सब्जेक्ट हैं, आप पहले पांच ब्लॉक ले लो, पांच ब्लॉक ले लो, अपने दो सब्जेक्ट्स को कवर करो, ठीक है, पांच ब्लॉक ले लो और अपने दो सब्जेक्ट्स को कवर करो। मतलब आपके पास कितना टाइम हो गया, टू हंड्रेड आवर्स है, मतलब आप पर सब्जेक्ट हंड्रेड आवर्स देने वाले हो। तो आपने पहले पांच ब्लॉक लिए, दो सब्जेक्ट्स कवर किए, मींस आपका मार्च का जो मंथ है उसमें दो दो ब्लॉक में आपने अपने अल्टीमेटली वो पांच पांच ब्लॉक में आपने अपने चार सब्जेक्ट कवर कर लिए। तो यहां पर मैं आपको एक चीज और गाइड कर दूं, अगर तो आपको ये चीज मेंटली और आप मन से सेटिस्फाइड हो कि आपके दोनों ग्रुप्स अच्छे चल रहे हैं और आपका श्योर है आपने दोनों ही देने हैं, क्योंकि आपको उम्मीद है कि आपको दोनों क्लियर हो जाएंगे, फिर तो मैं बोलूंगा चाहे मिक्सिंग करके करो, एक सब्जेक्ट वन का उठा लिया, टू का उठा लिया, आपके लिए ओपन है ये सिस्टम। लेकिन अगर आप माइंड में लेकर चल रहे हो दो, लेकिन दोनों में से अभी आपका कोई भी स्ट्रांग नहीं है, तो पहले एक पर आ जाना। पहले वाले पूरे मार्च में जो आपने ये पांच पांच ब्लॉक यूज करने दो दो सब्जेक्ट के लिए, वो एक ही ग्रुप के चारों सब्जेक्ट्स उठाना, ठीक है, यहां पर Both Groups वाले बच्चे ध्यान रखना। उसके बाद दोबारा फिर से आपके पांच पांच ब्लॉक में आपके चार सब्जेक्ट हो जाएंगे। तो यहां तक आपके पास पहुंचते पहुंचते ये टाइम देखो आगे फिर से फ्री है, जहां पर आपकी रिवीजन स्टार्ट हो जाएंगी। तो मैं ब्लॉक्स में आपको क्यों बात कर रहा हूं, अब दोनों कैटेगरी वाले बच्चे सुनो, चाहे आपके चार पेपर हैं चाहे आठ पेपर हैं। इसके साथ ये होगा कि आपको पता है पढ़ना कैसे है। पहले ब्लॉक में मान लो आपने एक ही सब्जेक्ट उठाया, फोर्टी आवर्स आपने एक ही सब्जेक्ट पर लगा देने। अब मेरी बात को ध्यान से सुनना, ये नहीं है कि एक ब्लॉक में भी मिक्सिंग कर लो। एक ब्लॉक में जो फोर्टी आवर्स लगा रहे हो, चाहे आपने दो सब्जेक्ट से स्टार्ट किया है, तो पहला ब्लॉक मान लो मैंने पूरा का पूरा, मान लो मैंने अकाउंट्स को स्टार्ट किया, वो पूरे चालीस घंटे मैंने अकाउंट्स को लगाए। टाइम थोड़ा एस्टिमेटेड रखना पर चैप्टर आपको कितना लगना है और आप कितना लगा रहे हो, ठीक है। अब आपको लग रहा है मजा आ रहा है अकाउंट्स पढ़ के, तो दूसरा ब्लॉक भी अकाउंट्स के ऊपर लगा देना, ठीक है, आपके एट्टी आवर्स हो गए। अगर लग रहा है यार अकाउंट्स तो एंड होने वाला है, तीसरा लगाकर अकाउंट्स को बाहर करो कि चलो एक बार अकाउंट्स हो गया। उसके बाद ये तीन ब्लॉक आपके दूसरे सब्जेक्ट के लिए यूज हो जाएंगे, मतलब अल्टीमेटली आपने छह ब्लॉक में दो सब्जेक्ट कवर कर लिए। लेकिन अगर आपको लगेगा पहला ब्लॉक एक सब्जेक्ट पर लगाकर आप थोड़ा बोर हो गए हो, तो दूसरा ब्लॉक दूसरे सब्जेक्ट पर लगा लेना, फिर नेक्स्ट ब्लॉक पहले सब्जेक्ट पर लगा लेना, फिर दूसरा ब्लॉक ऐसे मिक्स मैच कर लेना। लेकिन ये कोशिश करना चालीस चालीस घंटे का जो टाइम है वो आपने एक बार जब एक सब्जेक्ट को उठाया तो वो उसी पर लगाना है, ताकि आपको पता हो कि ये एरिया आपने इतना कवर करके छोड़ना है चालीस घंटे में। अगर आपको लग रहा है कि आपका एक ब्लॉक में काम थोड़ा कम हो रहा है तो चालीस घंटे की बजाय चाहे फोर्टी फाइव आवर्स बैठ जाओ, लेकिन उस ब्लॉक का काम उसी ब्लॉक में खत्म करके उठना है आपने। फिर मैं बोलूंगा कि आपके पास टाइम बहुत है, आराम से आपकी रिवीजन्स भी हो जाएंगी। अब देखो आपको नजर आ रहा है ना कितना टाइम पड़ा हुआ है Both Groups वाले बच्चों के पास, यहां से आपकी फर्दर रिवीजन स्टार्ट हो जाएगी। लेकिन सिंगल ग्रुप वाले बच्चे तो आप समझ सकते हो कि कितनी बार आप ये वन थाउजेंड आवर्स को परफेक्ट रिवीजन के लिए यूज कर सकते हो।
अब समझ, आई थिंक आपको प्लान काफी अच्छे से समझ आ गया होगा। तो अब मैं आपको यही रिक्वेस्ट करूंगा, अगर किसी बच्चे को लगता है कि मैं किसी सब्जेक्ट का चैप्टर वाइज उसके हिसाब से क्या टाइम बनता है मैं कमेंट बॉक्स में वो डालूं तो बहुत अच्छी बात है, दूसरे बच्चे भी डालेंगे तो आपस में शेयरिंग होगी। देखो जितना मिल बांट के काम करेंगे उतना ही ज्यादा नॉलेज भी बढ़ेगी, उतना ही ज्यादा मजा भी आता है। तो बस इस चीज को माइंड में रख के चलना है। वीडियो को याद से अगर आपको लगेगा कि आप प्लान फॉलो करने वाले हो, नीचे कमेंट कर देना, लाइक कर देना, और माइंड में कोई कंफ्यूजन होगी तो फ्री होकर मेरे से पूछ लेना। अपने हिसाब से कुछ चाहते हो, एक तो हमारी चलो RIPE LIFELINE SERIES तो अवेलेबल है ही है, बाकी अपने हिसाब से कुछ चाहते हो कि कमेंट बॉक्स में इसी में कोई हेल्प चाहिए तो वो भी मुझे बता देना, ठीक है। आई थिंक आपको पूरा क्लियर है। और हाँ, जाते जाते एक मैसेज और, हमारी जो पहले फेस टू फेस क्लासेस होती थी, अब आपने देखा होगा कि ऑनलाइन मोड में आ गई हैं, जिसमें हमने नवंबर 21 की अटेम्प्ट के लिए दो सब्जेक्ट्स हमारे स्टार्ट हो चुके हैं, जिसमें हमारा कॉस्टिंग और टैक्स स्टार्ट हो जा, हो चुका है और अकाउंट्स बहुत जल्द स्टार्ट होने वाला है। तो हम क्या अलग रख रहे हैं कि एक तो बहुत ही लिमिटेड बच्चों की रजिस्ट्रेशन रहेगी, ठीक है, उसमें जो भी बच्चे को प्रॉब्लम आ रही है, जो तुम्हारे लोकल लेवल पर स्टूडेंट्स हैं, हमने हर सैटरडे की एक मीटिंग डे रखा हुआ है, आओ और हमारे साथ सारी प्रॉब्लम्स को डिस्कस करो। लेकिन जो बच्चे आउट ऑफ सिटी हैं, आना मुश्किल है हर सैटरडे को, या दूर हैं काफी, उनके लिए फोन पर हम हमेशा अवेलेबल हैं। कोई भी डाउट आता है हमारे साथ फोन पे डिस्कस कर लो। आपको जस्ट एक मैसेज करना है और सेम टाइम पर जहां आपको एक मैसेज आ जाएगा कि आपको इतने बजे कॉल आएगी, आपकी सारी प्रॉब्लम्स ले ली जाएंगी, डायरेक्टली हमारे साथ बात हो जाएगी, आपके सारे टेस्ट आपके प्रॉपरली एक एक चीज चेक करके आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। तो इसलिए अगर आपको लगेगा कि आपके फ्रेंड सर्कल में, मतलब चलो हम नवंबर 21 के बच्चों को प्रिपेयर करा रहे हैं, अगर आपके फ्रेंड सर्कल में, क्योंकि ये May 21 की बात कर रहा था मैं प्लान में, किसी बच्चे को ऐसी रिक्वायरमेंट है, लगता है कि हाँ इस चीज से उसको बेनिफिट हो सकता है कि एक पर्सनल लेवल मिलेगा, एक फेस टू फेस वाला टच मिलेगा वीडियो मोड के थ्रू, तो आप जरूर प्लीज उसको ये बात बताना, ठीक है। तो चलिए ऑल द बेस्ट। आपके माइंड में आपकी कोई क्वेरी होगी तो मुझे जरूर बता देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.